साथियों, what is jrf, jrf kya hai, इस टॉपिक पर बात करेंगे। इसके अलावा हम बात करेंगे कि अनअकैडमी पर ऐसा क्या आया है जिससे बहुत बड़ा हंगामा हो गया है, कैसे NET JRF की तैयारी की जाती है, क्या योग्यता होने वाली है, क्या आपका रिजर्वेशन का क्राइटेरिया क्या होने वाला है, एग्जाम का पैटर्न क्या होने वाला है, मीडियम ऑफ क्या होने वाला है, किस प्रकार के मीडियम आते हैं, किस मीडियम में एग्जाम लगती है, ऐसे जो एज लिमिट है वो क्या होने वाली है, ऐसे तमाम पहलुओं पर, तमाम चीजों पर आज के इस सेशन में मैं आप लोगों से बात करूंगा। यानी कि jrf करने के लिए आपको क्या-क्या करना चाहिए और नेट और jrf में क्या अंतर होता है। क्या आपको नेट करना चाहिए या नेट की परीक्षा देनी चाहिए या आपको सीधे jrf की परीक्षा देनी चाहिए। तो आज इन दोनों चीजों का अंतर भी आज के इस सेशन में हम लोग समझने की कोशिश करेंगे। junior research fellowship क्या है, क्या है साथियों junior research fellowship? और आजकल देखा गया है, आज मैं ये video बना रहा हूं साथियों 2022 में, और आज के दौर में देखा गया है कि स्टूडेंट्स जो हैं गांव में, छोटे-छोटे कस्बों में जैसे जैसे अवेयरनेस फैलती जा रही है, यानी जैसे जैसे आप लोगों को जानकारी मिलती जा रही है, वैसे वैसे jrf की तरफ रुख स्टूडेंट्स का होने लगा है। ऐसा क्या कारण है कि jrf की एग्जाम को लगभग 9-10 लाख लोग एग्जाम देते हैं हर 6 महीने? अब पूरे भारतवर्ष में से ऐसी jrf की जो एग्जाम है उसको लेकर इतना तगड़ा क्रेज क्यों है कि भाई 9-10 लाख लोग इसकी एग्जाम हर 6 महीने में देते हैं? क्या कारण है इसकी पॉपुलैरिटी बढ़ने का? आज के सेशन में मैं आप लोगों से बात करूंगा और वो महत्वपूर्ण मुद्दा क्या है इस चीज को पहले समझ। चलिए विभिन्न पहलुओं पर चर्चा करते हुए एक-एक चीजों को आगे लेकर आगे बढ़। jrf का फुल फॉर्म होता है junior research fellowship, यानी कि फेलोशिप का मतलब पैसा। <laughs> तो आज के दौर पर देखा जाए तो तकरीबन साथियों 35,000 से लेकर 40,000 रुपए तक की फेलोशिप आपको मिलती है। अब मैंने बीच में 35 से 40 क्यों बोला है, क्योंकि हर स्टेट की अलग-अलग कंटीजेंसी, कंटीजेंसी एक होती है लेकिन एचआरए में अंतर होता है, इसलिए साथियों यहां पर यह अंतर देखने को आपको मिल सकता है। तो जितने भी साथी, रीना आ गई हैं, hello Reena, good evening, okay, doctor Bhanu, Satish, जितने भी साथ दोस्त आ गए हैं वो सभी को मेरा गुड इवनिंग, नमस्कार, आ जाइए। तो आज हम jrf को समझेंगे। तो सबसे पहले नेट या jrf exam की तैयारी कैसे करते हैं।
इस चीज को समझते हुए हम एक बार चीजों को देख लेते हैं। तो सबसे पहले हम जान लेते हैं योग्यता क्या होनी चाहिए और फिर आखिर में जानेंगे इनका निष्कर्ष। अगर हम NET JRF की योग्यता की बात करें तो आप लोगों को सबसे पहले साथियों पीजी करने के दौरान चाहे आपने एमए किया हो, चाहे आपने एमएससी किया हो, चाहे आपने एमकॉम किया हो, या आपने कोई भी पीजी कोर्स किया हो, या फिर आपने एमएड किया हो, जी हाँ साथियों, या फिर आपने एमएड किया हो, किसी भी पीजी कोर्स के में आपकी जो परसेंटेज होनी चाहिए वो होनी चाहिए साथियों सामान्य वर्ग की। सामान्य वर्ग की परसेंटेज 55 होनी चाहिए। और साथियों जो S T, S C, O B C, N C यानी नॉन क्रीमिलेयर, इनकी साथियों 50 परसेंटेज होने की ये न्यूनतम रिक्वायरमेंट, इतना तो यहां पर साथियों होना ही चाहिए, जैसा कि साथियों यहां पर लिखा हुआ है। क्या लिखा हुआ है साथियों यहां पर आप देख पा रहे होंगे, इतना तो साथियों यहां पर लिखा हुआ है कि 55 परसेंटेज आपकी जरूरत है यहां पर, और 50 percentage at least 50 percent mark of PW, और ये साथियों ये जितने भी कैटेगरीज आपको शो कर रही। तो ये तो हो गई योग्यता की बात। जो साथी jrf करना चाहते हैं, जो साथी नेट्स करना चाहते हैं, वो साथियों यहां पर उसकी क्वालिफिकेशन योग्यता ये होनी चाहिए। एक चीज मैं आपको प्रारंभ में ही स्पष्ट कर देना चाहता हूं, प्रारंभ में स्पष्ट ये कर देना चाहता हूं कि नेट और jrf इनकी कोई अलग-अलग एग्जाम नहीं लगती, इन दोनों की एग्जाम एक ही लगती है। आइए आगे इसके विवरण को और अच्छी तरीके से हम लोग समझ लेंगे। नेगेटिव मार्किंग होगी या नहीं होगी, ऐसे तमाम पहलुओं पर आज के इस video में हम बात करें। तो ये तो मैंने साथियों क्वालिफिकेशन बता दी कि कहीं भी किसी भी विश्वविद्यालय से यूजीसी से मान्यता प्राप्त हो, वहां पर आपको ये परसेंटेज का होना जरूरी है। अब हम बात कर लेते हैं नेट एग्जाम में फीस कितनी लगती है। देखो यह इस video में मैं स्टेप बाय स्टेप बढ़ रहा हूं। आइए अब हम जान लेते हैं नेट एग्जाम में फीस कितनी साथियों लगती। जब भी हम फॉर्म भरते हैं, ये लेटेस्ट आंकड़ा है साथ, अगर आप सामान्य वर्ग से हैं तो आपको फॉर्म भरते समय हजार रुपए की फीस पे करनी पड़ेगी। अगर आप ईडब्ल्यूएस और ओबीसी जिनमें नॉन क्रीमिलेयर हैं तो आपको साथियों पांच सौ रुपए फीस भरनी पड़ेगी, और S T S C PWD हैं तो आपको साथियों दो सौ पचास रुपए की फीस। जब भी हम NET JRF का फॉर्म भरेंगे तब इतनी फीस हमारी लगेगी, यानी jrf का फॉर्म भरते समय ये फीस साथियों हमारी लगेगी। ये ऑफिशियली डेटा है जो मैं आपके सामने लेकर आया। अब हम बात कर लेते हैं साथियों एग्जाम का पैटर्न क्या है, क्या है एग्जाम का पैटर्न। लेकिन एग्जाम के पैटर्न पर आगे बढ़ने से पूर्व मैं आपको बता दूं कि अनअकैडमी पर इस समय वर्तमान में LOKESH11 रेफरल कोड लगाने से 20% का डिस्काउंट आपको मिल जाएगा। और अगर आप मेरी फ्री क्लास में जुड़ना चाहते हैं तो रोज साथियों सुबह के 10 ए एम आप मेरी फ्री क्लासेज में जुड़ सकते हो। इनको स्पेशल क्लास कहते हैं, यानी फ्री क्लास कहते हैं, इनमें आप साथियों जुड़ सकते हैं। यानी रोज 10 बजे अनअकैडमी पर मेरी फ्री क्लास होती है। Lokesh Kumar Meena के नाम से मुझे सर्च करके मुझे वहां पर आप फॉलो कर लीजिएगा। आइए अब हम पैटर्न की बात करते हैं। तो आपको पता है साथियों 50 क्वेश्चन पेपर वन में और 100 क्वेश्चन साथियों पेपर टू में आते हैं। ये सामान्य पेपर होता है, इसमें 10 यूनिट होते हैं, यह आपका सब्जेक्ट का होता है और तीन घंटे का साथियों पेपर होता है। नेट और jrf का एक ही पेपर होता है, तो ये सारी चीजें दोनों पर अप्लाई होने वाली। आइए अब हम जान लेते हैं NET exam medium of question paper. क्या आपके मीडियम ऑफ क्वेश्चन पेपर क्या होने वाला है, किस मीडियम में आपका क्वेश्चन पेपर आएगा। प्यारे साथियों लिख रखा है the medium of question paper, यहां पर हिंदी और इंग्लिश में साथियों आने वाले हैं, यानी केवल हिंदी और इंग्लिश में ये पेपर आपको देखने को मिले, यानी कि हिंदी और इंग्लिश में आप दोनों ही लैंग्वेज में इस एग्जाम को दे सकते हो और उस समय एक साथ भी दोनों लैंग्वेज को देख सकते हो। जैसे बहुत से लोग कहेंगे सर हमने हिंदी भर दिया लेकिन हिंदी समझ नहीं आया तो इंग्लिश देखेंगे, तो वहां पर आपको लैंग्वेज चेंज करने का ऑप्शन मिलता है। और जिन लोगों ने इंग्लिश भर दिया वो हिंदी को भी देख सकते हो। यानी एग्जाम का जो दी जाएगी उस समय आपको मीडियम चुनने की आजादी नहीं है, आपको डायरेक्ट इन्हीं दो एग्जाम, इन्हीं दो तरीके से एग्जाम का पैटर्न देखने को मिलेगा। ध्यान रहे अनअकैडमी पर रोज फ्री क्लास होती है मेरी सुबह के 10 बजे। LOKESH11 कोड लगाकर अनलॉक कर लीजिए सारी क्लासेज। कोड है साथियों LOKESH11, इस कोड को लगाने से आपकी सभी क्लासेज अनलॉक हो जाएंगी। ध्यान रहे LOKESH11 के बीच में कोई प्रकार का गैप नहीं। अब हम बात कर लेते हैं jrf की एज लिमिट क्या है। क्या है एज लिमिट? हाँ, सबसे पहले बात असिस्टेंट प्रोफेसर अर्थात नेट। नेट के लिए किसी प्रकार की एज लिमिट नहीं है। अगर आप 60 साल के हैं, 75 साल के, 90 साल के हैं, तब भी साथियों यहां पर आप एग्जाम दे सकते हो। लेकिन यहां पर हम बात करेंगे साथियों jrf के बारे में। jrf की बात करेंगे साथियों तो यहां पर आपकी जो एज होनी चाहिए साथियों वो होनी चाहिए 31 साल। आपकी 31 साल से अधिक एज नहीं होनी चाहिए, इस बात का ध्यान। जबकि ये सामान्य वर्ग की एज में आपको साथियों बतला रहा हूं। अब मैं बहुत बड़ा कंफ्यूजन आपके मन में यहां पर ले आता हूं। अब यहां से पढ़ते जाओ। A relaxation of up to 5 year is provide to be candidate. Candidate कौन कौन से हैं? ओबीसी, इनको 5 साल की छूट मिलेगी। इसके अलावा S T, S C, P W, third gender and 2 women applicants. ये सबसे महत्वपूर्ण बात है जो मैं आपको बताना चाह रहा था। ये जो एज का क्राइटेरिया है, सामान्य वर्ग मेल के लिए, 31 साल सामान्य वर्ग मेल के लिए है, जबकि सामान्य वर्ग फीमेल क्या क्या है साथियों, 31 प्लस 5 बराबर 36, यानी 36 साल की एज तक सामान्य वर्ग की फीमेल भी jrf की एग्जाम दे सकती है। रिपीट कर रहा हूं, आपके सामने ऑफिशियली डेटा यहां पर लिख रखा है, आप इनको साथियों एक बार पढ़ सकते हैं। ओके क्लियर। आइए अब मैं होने वाला आपको किस रिजर्वेशन के तहत इस एग्जाम को भरना। देखो अब रिजर्वेशन का थोड़ा सिस्टम अलग हो गया है। अब क्या है साथियों, एसटी, पहले एसटी को मिला करता था, एससी और ओबीसी, तीन कैटेगरियों को रिजर्वेशन मिला करता था। लेकिन साथियों अब सामान्य वर्ग के अंतर्गत, सामान्य वर्ग के ईडब्ल्यूएस आर्थिक आधार पर भी 10% का रिजर्वेशन यहां पर दे दिया। अब समझ लीजिए जिन लोगों को रिजर्वेशन का पता नहीं है कि केंद्र सरकार में क्या रिजर्वेशन मिलता है, ताकि आप लोगों को पता लग जाए। देखो 15% रिजर्वेशन मिलेगा एस, 15% रिजर्वेशन क्या है साथियों, एससी को मिलेगा। 7.5% जो रिजर्वेशन का क्राइटेरिया है ये है साथियों एस, यानी जितनी सीट आती हैं उनमें के 7.5% सीट एसटी की होती है, 15% सीट साम उसकी होती है एससी। एक होता है साथियों 27% होती है ओबीसी की। अब आपके मन में ये ख्याल आ रहा होगा 27% सीट ओबीसी की, और आपके मन में ये सवाल आ रहा होगा कि सबसे ज्यादा सीट ओबीसी को, ऐसा नहीं है, क्योंकि ओबीसी के अंतर्गत बहुत सारी कास्ट आती है और 27% के मुकाबले यहां पर संख्या ज्यादा है, यहां पर साथियों संख्या ज्यादा है। अब दूसरा है साथियों ईडब्ल्यूएस। यहां पर साथियों क्या है, ईडब्ल्यूएस में क्या है, आपको 10% का रिजर्वेशन मिला हुआ है। अगर देखो, अगर आप सामान्य वर्ग के छात्र हैं और <coughs> और आप कंफ्यूज्ड हैं कि मुझे ईडब्ल्यूएस में फॉर्म लगाना चाहिए या फिर आपको सामान्य वर्ग में फॉर्म लगाना चाहिए, अगर आप इस चीज को लेकर थोड़ा सा विवादित हैं, सोचने पर मजबूर हैं, तो मैं ये कहूंगा कि अगर आप एलिजिबल हैं, अगर आप योग्य हैं ईडब्ल्यूएस के अंतर्गत आप आते हैं, आपके पास सर्टिफिकेट है, तो मेरी सलाह ये रहेगी कि आप ईडब्ल्यूएस से फॉर्म अप्लाई कीजिए। इससे क्या है साथियों, इसमें ज्यादा चांस है कि आपका सिलेक्शन हो जाए अगर आप सामान्य वर्ग से हैं। सामान्य वर्ग से हैं तो ईडब्ल्यूएस कैटेगरी से आप अप्लाई। तो बहुत से स्टूडेंट रहते हैं, कहते हैं कि सर सामान्य वर्ग से करें या ईडब्ल्यूएस से करें, हमारे पास लगातार कमेंट्स आते हैं। तो मेरी सलाह यह है कि एक बार थोड़ा सा उस समय सीट्स को भी देख लो और हो सके तो एक बार सब चीजों का एक कैलकुलेशन लगाकर आपको ईडब्ल्यूएस की तरफ जाना चाहिए, इसमें थोड़ी सी संभावनाएं ज्यादा हो जाती। ठीक है, ये आपको साथियों यहां पर ये रिजर्वेशन का क्राइटेरिया आपको देखने को मिल जाएगा। ये चीजें बताने का सीधा कारण ये था कि बहुत से सामान्य वर्ग के विद्यार्थी हमेशा दिक्कत करते हैं, उनको लगता है कि सर हम किस में भरें, उनको बहुत समस्या होती है। तो मैं ईडब्ल्यूएस को प्रेफरेंस दूंगा अगर वो इसकी इस कैटेगरी में आते हैं तो भाई फायदा मिल रहा है तो फायदा उठाना चाहिए। अब रही।